अब गुड मॉर्णिंग बच्चो आज हम लोग पढ़ेंगे एटीचर फूर आल सीजन्स एक सिछक जो होता है वो सारे मौसमों के तरह होता है आज हम लोग इनके बारें पढ़ेंगे कि टीचर का जो है क्या इंपॉर्टिंस हमारे जिन्दगी में है यह सारी सारी जानकार्याइद हम लेंगे इस पोएम के माधियम से आज हम लोग पढ़ रहे हैं फूर्ट किलास का जो है पहला चैप्टर है इंग्लिश का दस टीचर ऑफ आल सीजन्स ओके तो सबसे पहला लाइन में पढ़ता हूं ठ फल यह लाइन ठीक है उर्टीचर जो है बसन्त लिटु एक सिक्छक जो होते हैं बसंद ळिटू के तरह होते हूं नेट्रीटेस्न लिग्रान इस पर जो नए एंग्फोर में पॉषं देते हैं जो नए पौधों में क्या करते हैं पॉषं पौषं डेते हैं जिसससे यह एक नया पौधा कौन है नया पौधा मिन्स एक छोटा से स्टुडेंट्स एक बच्चा ठीक है उसमें जो है वो अपना पोशन देते हैं जिससे वो बच्चे क्या होता है आगे बढ़ता है इनकॉरेज अनलीट्स देम और वो उसे प्रोसाहिद भी करते हैं और उन्हें नेत्रित भी करते हैं कि तुम्हें ये काम करनी चाहिए तुम्हें ये काम नहीं करनी चाहिए और जो बच्चा जब अच्छा काम करता है तो टीचर उसे प्रोसाहिद भी करते हैं कुछ बहुत सारे प्रुसकार भी मिलता है टीचर के दरब से ठीक है वेनेवर दे हैब डॉट्स जब आगला लेहन मैं पढ़ता हूँ A teacher is like summer एक teacher जो है summer season के तरह है ठीक है Who's sunny temperate मतलब जिनका सौभाव जो है ना बहुती गरम होता है कभी-कभी Teacher जो है कभी-कभी क्या होते हैं बहुती गरम भी हो जाते हैं बहुती होट हो जाते हैं मतलब उनका temperate जो होता है वो hygiene temperament जो होता है वो क्या होते हैं बहुत हूट होते हैं Make the studying a pleasure preventing this content जो क्या करते हैं जो हम लोगों को अश्टडी करने में बहुती मदद आते हैं जब teacher जो है जब teacher जो है गरम होते हैं जब teacher जो है गुष्टा करते हैं तो हम लोग तब बच्चे क्या करते हैं अश्टरी करते हैं और जो आसंतोस होता है बच्चों में जो आसंतोस होता है उसको रोकते भी हैं वो कौन रोकते हैं? वो टीचर ही रोकते हैं ठीक है? तिसलिए बोलता है teacher is like a summer teacher एक गर्मी के मौसम के तरह है who sunny temperate जिसका जो है जिनका जो है सौभाव जो है गरम होता है गरम भी होता है makes studying a pleasure जो हमें पढ़ने में मदद करता है preventing discontent जो अंसंतोस को रोकता है अगला लैंड में इधर पढ़ रहा हूं यहां से ठीक है a teacher is like fall एक teacher जो है जहरना के तरह है with methods crisp and clear जिनका method होता है जिनका method जो है बहुत ही clear है ठीक है जिनका method जो है बहुत ही clear होता है lesson of bright colors जिनकी सबक जो होती है वो क्या होता है उजवल रंग का होता है जो हो कुछ भी सबक देते हैं वो कुछ भी task देते हैं हम लोगों को उस task के पीछे जो है उजवल रंग भरा है उजवल भविस्य भरा है बच्चों का and a happy atmosphere और जो है खुशी का वातावरन जो पैदा करते हैं वो भी सिच्छक ही पैदा करते हैं वो भी टीचर ही पैदा करते हैं वो भी उस्ताध ही पैदा करते हैं ठीक है? अगला लेयन में पढ़ता हूँ A teacher is like winter टीचर जो है सरदी के मौसम के भी तरह है एक सिच्छक जो है सरदी के मौसम के तरह भी होते है while it's snowing hard or side जब बरबारी जब होती है ना इनकी जब बरबारी होती है keeping students comfortable तो बच्चे ऐसा महसूस करते हैं एकदम क्या बोलते हैं comfortable एदम महसूस करते हैं अच्छा लगता है जब teacher के तरह जब बरबारी होती है वो महबत वो प्यार वाली जो बाते जब निकलती है teacher के जबान से अपने बच्चों के लिए तब वो बच्चे अपने आपको comfortable महसुस करते है as a warm and helpful guide जिसे जब गर्मी के मौसम से एक एक जब बारिस हो जाती है या फिर बरब बारी हो जाती है तो मौसम कैसा वाता अनुकूल हो जाता है एक दम उसी तरीके से बच्चे भी टीचर के बारिस हो जाती है और अपने आपको अच्छा महसूस करते हैं तो इसलिए बच्चों teacher का बहुत ही एहम रोल है हमारे जीवन में अगर सिच्चक ना हो तो हम लोगों की जिंदगी जो है just like a blank paper ठीक है हमारा जिन्दगी जो है एक कोड़ा कागज के तरह है जो बच्चे अभी तक नहीं पढ़े हैं जो बच्चे नहीं पढ़ पाए हैं किसी कारण उनसे अगर जाके पुछे कि What is the importance of the teacher तो वो तुम्हें बताएगा कि teacher का importance क्या है ठीक है आज तो हम teacher की जो है teacher को जब देखते हैं तो सलाम तक नहीं करते हैं आदाब तक नहीं करते हैं ना good morning करते हैं ना good afternoon करते हैं बच्चे जब देखते हैं तो भाग जाते हैं लेकिन ऐसा आप लोगों में से ऐसा कोई भी बच्चे ऐसा नहीं करें जब भी teacher आपको मिलें तो आप उनसे अच्छे तरीके से पेस आएं आपको जब भी वो कोई अच्छे टास्क दें तो आप उसको अच्छे तरीके से निभाएं ठीक है क्योंकि टीचर जो है बहुती एहम रोल हमारे जिन्दगी में निभा रहे हैं अगर टीचर ही ना हो तो हम लोग क्या है? मैं उनका बहुती ठैंक्फूल हूँ जिन्होंने यह चीज को लिखा है लिखने वाले कौन है? लिखने वाले है विनसल टमानी ठीक है? लिखने वाले कौन है? चलिये इसके ऊपर भी कुछ दिया था मैं इसको पढ़ते हैं आप यहां पर देख रहे होंगे कि एक चित्र है एक चित्र है किनका है यह चित्र है डॉक्टर सर्विपल्ली राधा कृष्णन जी का ठीक है चली मैं इनके बारे में यहां से पढ़ता हूं इस पिक्चर में कौन आदमी है यह डॉक्टर इस राधा कृष्णन जी है सर्विपल्ली राधा कृष्णन जी है जिनका जनम दिन हम लोग टीचर दे के रूप में मनाते हैं सिच्छक दिवस्च के रूप में हम लोग सर्विपल्ली राधा कृष्णन जी का जनम दिन मनाते हैं अब इनके बारे में क्या है कि यही सिच्छक बहुत सारे बच्चों को नेता भी बनाए है बहुत सारे बच्चों को बिजनसमैन भी बनाए है और more than everything और भी बहुत जादा से जादा चीज़ जो है वो सारे के सारे चीज़ जो है और बहुत से अच्छी से अच्छी जो है एक अच्छा आदमी बनाने वाले कौन होते हैं वो टीचर ही होते हैं जो सर्वपली राधा कृष्णन जीने किया है ठीक है इसलिए जो है एक टीच टीचर की जिन्दगी हम टीचर की रूल हमारे जिन्दगी में बहुत इंपोर्टेंस रखती है एक टीचर ही आपको नेता भी बना सकता है एक टीचर ही आपको बिजनसमैन बना सकता है और सबसे बड़ी बात एक टीचर जो है आपको एक अच्छा इंसान बनाता है इंसान क कि आप क्या होते हैं वो टीचर ही बताते हैं आपको कि आप क्या हो ठीक है और जो है टीचर के हमेशा रिस्पेक्ट काने चाहिए आप चाहे उस टीचर से पढ़ रहे हैं या उस टीचर से नहीं पढ़ रहे हैं ठीक है हमेशा टीचर की जो है रिस्पेक्ट किया किजिए क्योंकि टीचर के बिना हमारे जिंदगी जिस लाए का ब्लाइंड पेपर इस और फिर आप directly मुझसे message करके बात कर सकते हैं डाइसल फो टूडे गुडबाई खुदा आफिस घर पर रहें सेफ रहे